शास्त्रार्त सरुनिर्णे प्रकरण के की विर्जभाषा विवर्ती ये कोटा के कनेयलाल मुख्याजी आते और बहुत कम ऐसे मुख्याँ है कि जिनको शास्त्र को इतनो ग्यान होए यहां तो इनने विजभाषा को अनुवाद कियो है तो वाके अलावा भी इनके बहुत ग्रंथें आते जो प्रकाशित नहीं हो पाए यहां कि खास्यत यह है कि आज अपन अनुवाद करें न तो थो थो बोजिल अनुवाद हो जाए इनने अनुवाद कियो है और ग्रंथ को सरल बनायो है और कोई विशय छोड़े हो नहीं है टीकान को और यहां लिए शरत बावा ने सबसु पहले यह चपवाए अब वाकी यह दूसरी आवर्ति प्रकाशित भई है हमारे यहां बंबई में वल्लब वेदान को डिपार्टमेंट है मामे शास्त्राथ और सारु निर्ने भी हमने रख्यो है पूरो तो नहीं रख्यो जा सके पर याके सिलेक्टिट पोर्शन रखे है ऐसे सिलेक्टिट पोर्शन के जाके अध्येंसू जो वल्लब संपर्दाय को मुख्य सिद्धानत है दर्शन को और धर्म को वाको ज्यान हो जाए क्योंकि इनुवर्सिटी के अपनी समय मरियादा है करके पूरो ग्रंथ नहीं रख्यो जा सके हो सिलेक्टिट पोर्शन रख्यो है पर शास्त्राथ प्रकरण की एक सबसे बड़ी महत्ता ये है कि ये माप्रभुजी को पुर्थम ग्रंथ है जामें जितने भी ग्रंथ लिखेंगे वाकी योजना महाप्रभुजी के मन में हती और वो योजना मन में हती करके जो भी ग्रंथ लिखे गए वाको शास्त्राथ प्रकरण में उल्ले खावे कई लोग आदुनिक आलो चक अपने पुष्टी मार के बाहर वालें को तो अपने ग्रंथन के बारे में ज्ञान ही नहीं है क्योंकि अपने ग्रंथी प्रकाशत नहीं है यह अपन भोग और हिंड़ोला और कुंडवारा यही सब ज्यादा प्रकाशिक की है और अपने संप्रजाय के कुछ जो आलो चक हैं वो लोग ऐसे मानें के शास्त्राथ प्रकरण महा प्रभुजी को कुछ और ओपिनियन हतो बार्ष शुद्न में कुछ और ओपिनियन हतो और शर्णश ग्रंथ प्रकाश्य स्ट्राथ टम जाकि उनको ओपिनियन बदल गए हो अर वो ओपिनियन बदले होबाँ में वो एज यज फैक्टर बताबे ज़से एज़ फैक्टर बे उनको उपिनियन बदल तो गयो क्या करनो ऐसे आलोचकन को कोई इलाज नहीं है सच बात यह है कि शास्त्राष्ट प्रकरण सुले के अंतिम माप्रोजी को ग्रंत शिक्षाश लोकी तक माप्रोजी को ओपिनियन एक ही रहव है बदल नहीं है जो बदलाव है वो कौन सी बात को है क्योंकि कोई भी विशाई को जावखत अपन चर्चा करते हो है तो विशाई के अनुरूप चर्चा होईगी न शास्त्रात प्रकरण में माप्रोजी के मत के हिसाब सूप माप्रोजी ने ये गीता के उपर ऐसे लिख्यो है वह गीता को सिध्धन्त क्या है याल ये माप्रोजी के हैं कि गीता की व्याख्या मैं या तरह सु करना चाहूँ या सिध्धन्त क्या थार पर क्योंकर महाप्रभुजी को ये ख्याल है कि क्रश्चनवाक्यानू सारे न सास्त्रार्थम् है वदण थि तेही भागवता प्रोकता शुद्धास्ते ब्रह्मवादीनौ बगवत गीता के अनुसार सारे शास्त्रन क्योंकि भगवान ने जब शास्त्रन को सारे वेद को उपनिशत को रहसी उपनिशद में आयो है और उन सारे उपनिशदन को रहसी गीता में आयो है तो जो भगवान खुद वागवान को रहसिय की से ओर हो सका, याले महाप्रभुजी को ये सिद्धा नते сделал, कि जो भी शास्त्र को अर्थ करनो है, वो गीता के अनसार होना चाहिए, वो गीता को रहसिय क्या है, वो यामे महाप्रभुजी ने समझाय ये, शास्त्रा अर्थो गीता अर्था कहे कि एक बखत ये बात समझ में आ जाए मन ये फाउंडेशन है नीव है ये नीव समझ में आ जाए तब आके उपर फिर पिलर और सब खड़े हो सके बीम और सब वाके लिया महाप्रभुजिने सरुनिर्णे लिख्यो सरुनिर्णे में महाप्रभुजिने जो भी मान्य शास्त्र है उन मान्य शास्त्र में से कोई भी शास्त्र को छोड़ ten नहीं है सब शास्त्र के उपर साकार ब्रह्मवाद के एंगल से उक्या अपनो एप्रोच है सभी आचार्यन ने बहुत सारी बातें लिखी है पर कोई आचारी को सर्व निर्णे लिखे उपलब्द नहीं होगा है वो अप लिखने वालो अपनो एक खाली महाप्रभुजी है जैने काव्य शास्त्र के आयुरुवेट शास्त्र को सब शास्त्रं के उपर साकार ब्रह्मवाद को अपने दुर्भागी यह है कि महाप्रभुजी ने जो गाइडलाइन बताई वाँ गाइडलाइन को अपन लोगन ने चाहिए जैसी विवेद शास्त्रं के संदर्व में डेवलप नहीं करी है आवर्शक्ता यह हती है कि जो महाप्रभुजी ने गाइडलाइन बताई वाँ गाइडलाइन के हिसाफसू जितने भी शास्त्र महाप्रभुजी ने सरु निरनाए में अपनों निरनाए दियो यह शास्त्र के बारे में में यह निरनाए है अपने एक अर्टबिहतो कि उन शास्त्रन पे वाँ निर्णएक है इसाफसू वियाक्षा लिखते वीवेचन लिखते वो सम्हाँ नहीं हो पाया क्योंकि अपने संपर्दाय में अपने ही संपर्दाय में definire जो आये है एक मैंने एक श्लोक बनाया मजा की अश्लोक है वैसे तो, वाश्लोक में मैंने ये बात लिखी है के भोक्तुं गजो पी हन्तव्य, भोक्तव्यस्चे हतो यदी, गजभक्षण व्यापारे व्याग्रो व्याग्रो व्रको व्रका मने भूख लगए तो भाग जो है वोःश्यर को भी हाथी को भी मार है, हाथी तो बहुत डीलडल में मोटो है, तो जा भखत भूख लगए बाग को, तो अकूँ पता है के हाथी को कैसे मारनो, सब जगह नहीं काटे बातें मांथे बातों कि आ जाके जब भूक लगी है तो हाथी को मार है, पर वरक्माने भेडिया कभी रिस्क नहीं ले हाथी को मारने के, मर्यों भयों हाथी मिले तो हाथी को खावे, तो ऐसे हर धर्म में कुछ व्याग्रों में हैं, कुछ भेडियां में के मर्यों मिले तो खाजाव हाथी को भी, मारने की हिम पंचितंत्र में एक बड़ी मज़ा किया स्टोरी है, बाग ने देख्यो, बाग ने अपनी बागिन से पूछयो, आखें लाल हैं के नहीं, उनने के हैं लाल, पूछ उची भई के नहीं, बोले भई, शिकार कर लायो, ये बेडिया ने या शियालिया ने देख्यो, ये फॉर्मिला अच्छ है शिकार करने को, बाग ने अपनी बागिन से पूछो, शियालिया ने आख लाल भई के नहीं, आपकी आख कब लाल, हैट ऐसे नहीं बोलना, ऐसे बोलना के आख लाल भई, मेरे बापको क्या जाए, चलो आख लाल भई, पूछ उची भई, उनके अधा पे शिकार करने गये हो, हाथी नहीं हो, अगधा ने ऐसी लाते हमारी, कि आख भी लाल होगे और कूछ भी उची होगे, ये भेडिया के और शियालिया के शिकार के या-तरिके के फेक फॉर्मुला हूँ है. सच्य फॉर्मुला नहीं हूए. हर धर्म में ऐसे फेक फॉर्मुला को जीने वाले भी बहुत मौझूद है और सचे शिकार वाले बाप के जैसे हिम्मती भी मौझूद है कि जो धर्म के मार्ग में आती वही बाधान को हाथी के जैसी बाधान को खुछ शिकार करते होगा है कुछ ऐसे हुए धर्मान धर्म वाले कि जहां कोई बाधा नहीं है महां जाकर पर अपने हैं अपने हैं और अपने हैं और वह लफड़ा के कारण चले मनें अपन वल्लब संप्रदाय के इतिहास को जो चार भाग में विभाजित करें तो अभी हमारे 20-22 में पीड़ी चल रही है मैं सोलवी पर हूँ मेरे नीचे चार पीड़ी और होगें 22 में तो नहीं है ये 20 तक आ गई है तो शुरुवात की जो छे पीड़ी हाती वो एकदम बाप के जैसी हाती कि जिनने ग्रंथें लिखे जिनने परचार कियो जिनने अमार्ग को फैलाने के लिए पूरो परिश्रम उठायो उनके द्वारा जो वल्लब संपरदाय को इतना व्यापक परचार परचार भयो वाकू निभायो दूसरी छे पीड़ी में बारा पीड़ी हो गई वाके बाद शियालियान को और बेडियान को यूग आयो और वा यूग में कचु करयो धरयो नहीं सिवाय ठाकूर जी के एग्जिबिशन के और वा एग्जिबिशन भी ऐसो कियो कि जामें लोगन में सेवा की शृद्धा बढ़ने के बजाए घट गई दर्शन की शृद्धा बढ़ गई हवेलिन में हमारी समर्दी तो बढ़ी है, हमारी तो समर्दी बढ़ी पर संपर्दाय की समर्दी नहीं बढ़ी है संपर्दाय की समर्दी सेठियन के शिश्य होने में नहीं है, धन्ना सेठन के शिश्य होने में नहीं है, संपर्दाय की समर्दी या में है कि संपर्दाय के सिद्धान को जीने की निर्ठा अपनने कितनी बढ़ाई, वो नहीं बढ़ाई पैसा की समर्दी बढ़ाई बागवत सब्तान के दारा मनोरतन के दारा या के दारा हुआ के दारा अज अपने वेश्टनमन को अपने संपरदाय के सच्छे सिधान कहने में हम लोगन को शरम आने लग गई है कि मानेंगे नी तो पर बात ध्यान से समझे कम्यूनिस्टन को अपने कम्यूनिस्टन को सिधान कहने में शरम नहीं आ रही है का नहीं आपके सामने महजूद है जेन यू को दिल खोल के अपना सिधान कहे दिल खोल के क्रिटिसाइज करे क्रिश्चनन को क्रिश्चन सिद्धान कहने में संकोच नहीं है मुसल्मानन को अपने सिद्धान कहने में संकोच नहीं है अपने को अपने सिद्धान कहने में अप संकोच होगे लगे यह सिद्धान ते हैं पर कहें कैसे येदि यह तरीके को संकोच रख्यों गए हो तो महाप्रवजी वल्लब संपरदाय को परचार ही नहीं करी सकते क्यों वाबका तो कोई हतो ही नहीं वल्लब संपरदाय को दमखंस उनने परचार कियो दमखंस लोगन में वो निष्ठा पैदा करी वो निष्ठा आज तक गुजराती में केवत भांगी तो ये भरुच और भरुच की कोई काल में बहुत बड़ी समर्दिया थी वो नहीं रही तो भरुच की कोई मात्ता रही क्योंकि पोर्ट अतो पुराने जमाना को जैसे आज बंबई पोर्ट बड़ो है ऐसे कोई जमाना में भरुच को पोर्ट इतनो बड़ो हतो कि बाइबल में भी वाको नाम है बाइबल में नाम है ग्रीक हिस्टोरियन के लोगन के वामें नाम है टॉलेमी वाको रिफर करे है वो लोग भरुच को बैरोगच कहते थे क्योंकि ब्रगुकच नाम है तो पुरा नौ। ब्रगुकच को अपव्रम्श होते होते हुदे भरोच भयो। और आज भढ़ोच के हैं। तो बेरोगच वाको नाम है। ग्रीक हिस्टोरियन भी कर रहे हैं, क्योंकि अपने यहां इंडिया सुग, बहुत सारी चीज़ें वहां एक्सपोर्ट होती थी, करके कोई बजा मानम भरुच में बहुत समुर्ध दिया थी, वासु गुजराती में कह वाता है भांग्यू तो है भरुच, ऐसे आपन भांग् जो बड़े ने निष्ठा पैदा करी न, वांग्यू तो है भरुच के सब उधारन आप लोग हो, वांग्यू तो है भरुच, आपको पुष्टी मार्ग में निष्ठा है, वांग्यू तो है भरुच के जैसी, बाग्यू तो हम लोगं को तो कहने में सिद्धान संकोच हो र तो यह एक बड़ी दैनी स्थिती है पुष्टी मार्ग की पर खेर जो है स्वाए कनेया शालाल शास्त्री जीन ने कनेया लाली नाम है ने इंको ऐसो ही कुछ नाम आता हूँ गोकुल्दास शार्टी कनेया लाल जी तो इनके मारा जाते है हमारे ताज जी उनके बखत के शास्त्री है तो यह गोकुल्दास शास्त्री ने वाब खत exceptionally actually शास्त्री नहीं आते हैं मुख्या आते हैं वो मुख्या होते भए सेवा भी करनी और ग्रंतन को भी अभ्यास करना हूँ वो एक रेर पे नो भी नहात हो अपने किशनगर के महराज पृत्री सिंग जी के बारे में ऐसे कर जाए कि वो सेवा भी करते थे और विद्वन मंडन जैसे ग्रंत भी लगाते थे फिर वाके बाद राज काच करते थे सबको संस्कृत समझ नहीं आवे तकलिफ आज की तह यह है कि बर्जवाशा भी अब समझ में नहीं आवे और थोड़ दिन बाद में आप लोगं को शाहिद मारवाडी भी समझ में नहीं आईगी क्योंकि अंग्रे जी को प्रचार इतना बढ़ गयो है कि लोग गुजराती बच्चान को गुजराती समझ में नहीं आ रही है हिंदी बच्चान को हिंदी समझ में नहीं आ रही है मारवाडी बच्चान को हिंदी समझ में नहीं आ रही है तो मारवाडी बच्चान को मारवाडी कांस को समझ में आईगी अपने पर वो दौर चल रहे हो अभी आज को पर चैनन की आमें प्रशंसा करनी चाहिए कि उनकी प्राकृत भाषा आज कोई भी नहीं बोद रहे हो है पर जैन लोग अपने प्राकृत भाषा के सारे क्लासिस चला में हैं हमारे बंबई में युनिवर्सिटी में पुष्टि मार के तीन बरस के कोर्स में Dragonr दो सो जादा विद्यारति नीहों में जबकि उनके कोर्स में जैनन के कोर्स में भी कलियना में हमारे चले है आचसो और руб innovator कि ए भरेज रहे तो रेशियो देखो क्या है जाहिन लोगन को, जनता को अपने धर्म के अपने और वो प्राकृत भाषा को चले आखो प्राकृत भाषा की आपको कल्पना नहीं होगी, कैसी जाहत की होगी, आपको एक उदार अण दो सुनोगे तो आपको लेंग्वेज को नेचर ख्याल में आएगो केनावी संगड़दी कस्वी पेम्म गंठी एमेव तत्थ नहीं कारण मत्थी रुवं चंगत्तनम पुन महुज्यदी जनतहीं वी तंदिज्जिये पिशुन लोव मुएस मुद्दा कुछ आया सबज में? इतनी दूर चली गई है अपन जो भाषा बोल रहा है मासु इतनी दूर चली गई है पर जिनको संस्क्रत समझ में उनको प्राकर समझने में तकलिफ नहीं होए के नावी के नापी कोई कुभी संघट दी संघटित होवे है कस्वी कोई के लिये पेम्म गंठी प्रेम की ग्रंथी पेम्म गंठी प्रेम की गाट एमेव ऐसे ही होए एमेव तत्थ तत्थ मने महा जासु गुजराती में त्यां बन्यों नहीं कारण मत्थी वामे कारण कुछ नहीं होए कौनसे कारण रूप के जैसे कारण रूवम मने रूपम अब देखो या तरीके की भाषा थी इतनी दूर चली गईती फिर भी जैन लोग पढ़े जैनाचारी लोग पढ़े जैनन के शिश्य पढ़े हैं अपने यहां अपन अपनी वर्जभाषा भी भूलते जा रहे हैं जा मैं अपनों कितनों साहित यह संस्कृत की तो संस्कृत भाषा तो आज अपनी परदादी भाषा है पर दादी तो जीए कर नी जीए भी विचार हो जाए अपने कुछ क्योंकि दादी मा कही हाल ये हैं तो ये प्राकर्त और मागदी अपनी दादी भाशा है अपनी मात्र भाशा हैं सब उन में सुनिकली है तो पर दादी को कौन याद करे पर दादी भी याद आती हो है अपनी वर्जबार्शा, अपनी मारवारी बार्शा अपनी गुजराती बार्शा तो वामे भी पुरुष्टी मार्ग को साहिट थी कम नहीं है वामे भी है साहिट थी वाके महरों से भी अपने मार्ग को अध्येंद कर सके हैं, नहीं कर सके हैं, ऐसी बात नहीं है। यह एक बहुत बड़ो लेंड मार्ग है, या कि पहली आवर्थी तो नजाने कब छपी ती मुझा याद नहीं है। दूसरी आवर्थी शरतबावा ने छपाई। और शायद तो यह तीसरी या चोथी आवर्थी होनी चाहिए। यह फिर सु प्रकट भई है। यह के लिए प्रकाशकन को मेरे बहुत बहुत अभिनंदन। और अपन वह को यातरसु सदुप्योग करें। ऐसी आशा आपने रखें। और ऐसी महाप्रुभुजी अपने पर करपा करें। करने लातरसु और अशाइछ।